उत्तर प्रदेश के बहराइच में 13 अक्टूबर की हिंसा के बाद शांति है, जहाँ अभी बड़ी खबर यह आई है कि आज बहराइच हिंसा को लेकर मुख्यमंत्री को रिपोर्ट सौंपी जा सकती है। इसी रिपोर्ट के बाद बहराइच में हुई हिंसा की वजह समझते हुए लापरवाह अफसरों पर एक्शन शुरू हो सकता है। मुख्यमंत्री ने ही बहराइच को लेकर डिटेल रिपोर्ट मांगी थी, जिसके आज सौंपे जाने के बाद देखा जाएगा कि प्रशासन कितना चूक में था। हिंसा के बाद बहराइच पुलिस प्रशासन के द्वारा क्या कदम नहीं उठाए गए, इस रिपोर्ट में मौके पर मौजूद अफसरों की भूमिका का भी जिक्र होना है। अब आपको राम गोपाल मिश्रा के भाई की गवाही से खबरदार करते हैं, जो 13 अक्टूबर की हिंसा के चश्मदीद हैं। इनकी गवाही बताती है कि उपद्रव कैसे शुरू हुआ और राम गोपाल मिश्रा क्यों छत पर झंडा उतारने चढ़े, किसने हमला किया और इन सब के बीच बहराइच की पुलिस ने क्या किया, क्या नहीं किया।
हम लोग मूर्ति विसर्जन के लिए जा रहे थे। जैसा कि हर साल वहाँ पर मूर्तियाँ इकट्ठा होती हैं, यहाँ की सब जगह की। ऐसा इस साल भी हुआ था। वो लोग हमेशा हर साल मतलब उपद्रव करते हैं। अगले साल तो उन लोग उन्होंने पत्थर वत्थर फेंका था, लेकिन तब भारी पुलिस थी के होने के बावजूद कोई दंगा फसाद नहीं हुआ। इस बार भी यही हुआ। उन्होंने पहले तो गाने बंद करवाए, फिर
अच्छा, आप लोग जा रहे थे जब तो उन्होंने कहा गाने बंद कर दो।
गाने बंद कर दीजिए, गाने मत बजाइए यहाँ पर।
आपने पूछा नहीं क्यों?
ये पूछने का समय ही नहीं मिला। वो इतना ही कह रहे थे कि गाने बंद कर दीजिए यहाँ पर, गाने ना बजाइए।
अच्छा। अच्छा, फिर उसके बाद क्या हुआ?
उसके बाद हम लोगों ने कहा कि आपकी जुलूस निकलता है, ताजिया वाजिया निकलता है, उसमें जो भी बजता है हम लोग नहीं रोकते हैं, तो आप लोग शांति के साथ में हम लोग को आगे जाने दीजिए। तो उन्होंने कहा कि नहीं नहीं ऐसा नहीं होगा और गाने नहीं बजेंगे। फिर जो बाकी के लोग थे उन्होंने कहा गाने कैसे नहीं बजेंगे, बजेंगे गाने। तो ऊपर से पत्थरबाजी शुरू हो गई।
आपके साथ अ, पुलिसकर्मी कितने थे?
तीन से चार चार पुलिसकर्मी थे।
बस। सिर्फ?
भीड़ को देखते हुए तो बहुत कम थे, वहाँ पर और सुरक्षा व्यवस्था होनी चाहिए थी।
फिर क्या हुआ जब उन्होंने कहा कि गाने बंद, किसके बाद आपने गाने बजाए, फिर आगे क्या हुआ?
आगे क्या होना था, हम लोगों ने कहा गाने बजेंगे, इसी बात को लेकर उन लोगों ने पत्थर फेंकना शुरू कर दिया। जब पत्थर फेंकना शुरू कर दिया तो एक पत्थर जाकर के माता जी के हाथ पर लगा और मूर्ति खंडित हो गई।
अच्छा।
जब मूर्ति खंडित हो गई तो हम लोगों में आक्रोश होगा ही। तो उन्होंने कहा कि जिसने मूर्ति खंडित की है वो आकर माफ़ी मांग ले। पुलिस वाले कहे कि तुम लोग जाइए और लाठीचार्ज कर दिए। इतनी बात पर लाठीचार्ज कर दिए।
हमने एक वीडियो देखा जिसमें वो छत पर गए थे, तो फिर वो किस स्टेज पे पहुँचा, कैसे वहाँ तक पहुँचे?
वो जब मूर्ति पूरी तरह से खंडित हो गई, हम लोगों को पता चला। तो जब मूर्ति खंडित हो गई तो धर्म की बात आ गई माता जी की, जिसलिए हम लोग जा रहे थे। कोई भी धर्म होगा, विशेष धर्म की बात मैं नहीं कर रहा हूँ, कोई भी धर्म होगा।
जब उसकी आस्था पर चोट पहुंचाई जाएगी तो अपने कदम ज़रूर उठाएँगे। तो हम लोगों ने यही सोचा कि अगर उन्होंने ऐसा किया है तो सभी लोगों ने कहा कि वो झंडा जो है उस पर एक झंडा लगा दो।
जब वो ऊपर चला गया तो आप लोग बचा क्यों नहीं पाए या क्या वजह रही, कैसे वहाँ पर?
वहाँ जाने का कोई जो भी रास्ता था वो पुलिस वाले ने रोक रखा था। हम लोग जाने की कोशिश भी करते तो मारने के लिए
अच्छा। नहीं तो आपने पुलिस से नहीं कहा कि हमारा भाई फंसा हुआ ऊपर और हम
कहा, हमने कहा, हम तो कहते रहे कि वहाँ हमारा भाई फंस गया। जब गोली लगी तब भी हम लोगों ने कहा कि उसे गोली लग चुकी है, उसे लाने के लिए मुझे जाने दीजिए। हम लोग हम लोग उसको लेने जा रहे हैं, जाने भी नहीं दिए थे।
नहीं तो आपको कैसे पता चला कि गोली लग गई है उसको, किसने बताया?
बगल में एक घर बना था तो वहाँ के लोगों ने मतलब बताया मैसेज द्वारा।
अच्छा।
और जब लेकर आए तो किसी ने कोई गाड़ी भी नहीं दी उसे ले जाने के लिए, उसे बाइक पर ले जाया गया।
गा- गाड़ी वहाँ पर मौजूद थी क्या लोगों की या?
जी, पुलिस वाले चाहते तो गाड़ी दिलवा सकते थे। ये कमी तो प्रशासन की ही थी, पुलिस वालों की थी, हारदी थाने के पुलिस थे, उन्हीं की कमी थी।
हम्म,
वो अगर चाहते तो दंगा ना होता। जब हम लोग बाहर आए तो पुलिस वालों से हमने फिर भी कहा कि अंदर आरोपी बैठे हुए हैं, आप गिरफ्तार गिरफ्तार कर लीजिए।
अच्छा, ये कहा आपने?
कहा हमने हमने कहा, मैं खुद, मैंने खुद कहा था।
ओके।
लेकिन पुलिस वाले अंदर गए भी, मेरे सामने गए, क्योंकि बॉडी को भेज दिया था लोगों ने, हम लोग थे कि उसे पकड़ लिया जाए। चार पुलिस वाले अंदर गए, वो भी भाग कर भाग गए बाहर खाली हाथ,
क्या बोले?
बोले कुछ नहीं थे।
बहराइच हिंसा में मारे गए रामगोपाल मिश्रा के परिजनों ने कल cmyogi से मुलाकात की थी। आज पीड़ित परिवार कह रहा है कि न्याय मिलने का भरोसा है।
आपके लिए बहुत दर्द भरा क्षण है, मैं समझ सकता हूँ। चार ही महीने आपकी शादी को हुए थे। क्या कुछ यादें हैं जो आप बताना चाहेंगी उनके बारे में? क्या कहकर वो गए थे उस दिन आपसे?
उस दिन वो खाना बना रहे थे, यहाँ पास में मंदिर है, वहाँ पे भंडारा था। भंडारा बना के आए, घर पे आए, बोले कि कपड़े दे दो, हम मूर्ति विसर्जन करवाने जा रहे हैं। कपड़े लिए और चले गए। हमसे बोले कि तुम खाना खा लेना, हम भंडारे से खाना खा के आए हैं। इतना बोल के वो चले गए। चले गए वहाँ से। शाम को साढ़े छः बजे कॉल आई हमारी चाची के यहाँ। चाची हमारी दौड़ती हुई हमारे पास आई, बोली कि उनको गोली लग गई है।
आप देख सकते हैं कांप रही हैं ये उस मोमेंट को याद करके, उस क्षण को याद कर के जिस वक्त ये हुआ है, उनका जो शरीर है वो अभी भी कांप रहा है सोच के उस घटना के बारे में। क्या करते थे वो, आपके जो बेटे थे क्या करते थे?
कैटर्स के काम करते हैं, खाना पानी बनाते हैं कैटर्स और यहाँ सब करते हैं, वो क्या करते हैं।
हाँ। हाँ।
हाँ।
अच्छा, जो घटना हुई, आप मुख्यमंत्री योगी से मिले हैं जाकर, क्या कुछ कहा उन्होंने?
हाँ।
मुख्यमंत्री ने क्या कुछ कहा आप लोगों से?
मुख्यमंत्री से जो कुछ हमने कहा उसमें उन्होंने हमको सहारा दिया और जो कुछ उनसे उनकी तरफ से हो सका हमारी मदद करने को कहा, वो किया। और क्या क्या कहा जाए।
घटना के बारे में आपने उन्हें बताया तो फिर उन्होंने आपसे क्या कहा?
हाँ, घटनाओं के बारे में ये भी कहा गया, हम उनसे कहा कि जो मारने वाले हैं उनको सजा दी जाए कड़ी से कड़ी, उनके साथ जितनी हो सके उन उनको कसा जाए, तंग।